मज़दूरों का पसीना सूखने से पहले उसकी मजदूरी अदा करनी चाहिए। इस दुनिया में शोषित और वंचितों के समानता की लड़ाई लड़ने वाले उनका संदेश कुरान प्रवचन से हमको मिलता है। यही कुरान प्रवचन का संदेश जमात इस्लामी हिंद की वजह से basavakalyan में पिछले आठ साल से हम सबको सुनाई दे रहा है। इस साल थेर मैदान में तेरह, चौदह, पंद्रह दिसंबर को फिर एक बार मोहम्मद कुन्नी साहब की वजह से हमको सबको ये संदेश सुनने को मिलेगा। मैं basavakalyan के सभी नागरिकों को विनती करता हूँ, क्योंकि समाज में आज जो नफ़रत फैल रही है, जो समाज में कहाँ ना कहाँ गैप हो रहा है, इसको भरने के लिए, समाज में सबको इकट्ठा लाने के लिए, फिर एक बार समाज में शांति पैदा करने के लिए कहीं ना कहीं ये संदेश हमको सबको सुनने की ज़रूरत है। क्योंकि विश्वगुरु बसवन्ना जी का जो कर्मभूमि basavakalyan है, उनका एक सपना था कि सभी धर्म, सभी जाति के लोग यहाँ पर शांति से रहे, सर्वजनांग शांत तोटा, मतलब सब लोग मिलके रहे। इसके लिए हम सबको इस प्रवचन को आने की ज़रूरत है, वो संदेश सुनने की ज़रूरत है और उस संदेश को समाज में इम्प्लीमेंट करने की कहाँ ना कहाँ हम सबको आवश्यकता है। और इसी के माध्यम से basavakalyan को जो कल्याणकारी राज्य है वो बनेगा, ऐसा हमारा व्यक्तिगत मानना है। इसके लिए आप सबको इस माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ, जमात इस्लामी हिंद की वजह से जो ये कुरान प्रवचन कार्यक्रम जा रहा है, इस कुरान प्रवचन आप सब लोग अपना अमूल्य टाइम समय निकाल कर उस दिन आइए और ये प्रवचन सुनिए। ऐसा को मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो कुरान प्रवचन कार्यक्रम है तेरह, चौदह, पंद्रह दिसंबर थेर मैदान सभा भवन में करेक्ट साढ़े छः बजे शुरू होगा, क्योंकि उनकी वक्त की जो पाबंदी है बहुत ही एक्यूरेट रहती है। इसके लिए साढ़े छः बजे से शुरू होकर साढ़े आठ बजे तक तक ये कार्यक्रम चलेगा। इसके लिए आप सबको, आप सब अपना अमूल्य जो टाइम है, तीन दिन का साल का ये टाइम है, इसके लिए देंगे, ऐसी आशा करता हूँ।